Padma Puran खंड एक अध्याय तीन। पुलस्त जी कहते हैं, राजन, ब्रह्मा जी सर्वज्ञ एवं साक्षात नारायण के स्वरूप हैं। वे उपचार से आरोप द्वारा ही उत्पन्न हुए कहलाते हैं। वास्तव में वे तो वे नित्य ही हैं। अपने निजी मान से उनकी आयु सौ वर्ष की मानी गई है। वह ब्रह्मा जी की आयु पर कहलाती है और उसके आधे भाग को परार्थ कहते हैं। पंद्रह निमेष को एक काष्ठा होती है और तीस काष्ठाओं की एक कला और बीस कलाओं का एक मुहूर्त होता है। तीस मुहूर्तों के काल को मनुष्य का एक दिन रात माना गया है। तीस दिन रात का एक मास होता है और एक मास में दो पक्ष होते हैं। छह महीनों का एक अयन और दो अयनों का एक वर्ष होता है। अयन दो हैं, दक्षिणायन और उत्तरायण। दक्षिणायन देवताओं की रात्रि है और उत्तरायण उनका दिन है। देवताओं के बारह हजार वर्षों के चार युग होते हैं, जो क्रमशः सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग और कलयुग के नाम से प्रसिद्ध है। अब इन युगों का वर्ष विभाग सुनो। पुरातत्व के ज्ञाता विद्वान पुरुष कहते हैं कि सतयुग आदि का परिणाम क्रमशः चार, तीन, दो और एक हजार दिव्य वर्ष है। प्रत्येक युग के आरंभ में उतने ही सौ वर्षों की संध्या कही जाती है और युग के अंत में संध्यांश होता है। संध्यांश का मान भी उतना ही है जितना संध्या का। नृपश्रेष्ठ, संध्या और संध्यांश के बीच का जो समय है उसी को युग समझना चाहिए और सतयुग और त्रेता आदि के नाम से प्रसिद्ध है। सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग और कलयुग ये सब मिलकर चतुर्युग कहलाते हैं। ऐसे एक हजार चतुर्युगों का ब्रह्मा का एक दिन कहा गया है। राजन, ब्रह्मा के एक दिन में चौदह मनु होते हैं। उनके समय का परिणाम सुनो। सप्तऋषि, देवता, इंद्र, मनु और मनु के पुत्र ये एक ही समय में उत्पन्न हुए होते हैं तथा अंत में साथ ही साथ इनका संहार भी होता है। इकहत्तर चतुर्युग से कुछ अधिक काल का एक मनवंतर होता है। यही मनु और देवताओं आदि का समय है। इस प्रकार दिव्य वर्ष गणना के अनुसार आठ लाख बावन हजार वर्षों का एक मनवंतर होता है। महामते, मानव वर्षों से गणना करने पर मनवंतर का कालमान पूरे तीस करोड़ सड़सठ लाख बीस हजार वर्ष का होता है, इससे अधिक नहीं। और इस काल को चौदह गुना करने पर ब्रह्मा के एक दिन का मान होता है। उनके अंत में नैमित्तिक नाम का ब्रह्म प्रलय होता है और उसमें भूलोक, भूर्लोक, स्वर्गलोक, संपूर्ण त्रिलोकी दग्ध होने लगती है। महलों में निवास करने वाले पुरुष आँच से संतप्त होकर जनलोक में चले जाते हैं और दिन के बराबर ही अपनी रात बीत जाने पर ब्रह्मा जी पुनः संसार की सृष्टि करते हैं। इस प्रकार पक्ष, मास आदि के क्रम से धीरे धीरे ब्रह्मा जी का एक वर्ष व्यतीत होता है तथा इसी क्रम से उनके सौ वर्ष भी पूरे हो जाते हैं और सौ वर्ष ही उन महात्मा की पूरी आयु है। भीष्म ने कहा, महामुने, कल्प के आदि में नारायण संज्ञक भगवान ब्रह्मा ने जिस प्रकार संपूर्ण भूतों की सृष्टि की उसका आप वर्णन कीजिए। पुलस्त जी कहते हैं, राजन, सबकी उत्पत्ति के कारण और अनादि भगवान ब्रह्मा जी ने जिस प्रकार प्रजावर्ग की सृष्टि की वह बतलाता हूँ, सुनो। जब पिछले कल्प का अंत हुआ उस समय रात्रि में सोकर उठने पर सत्वगुण के उद्वेग से युक्त प्रभु ब्रह्मा जी ने देखा कि संपूर्ण लोक सूना हो रहा है। तब उन्होंने यह जानकर कि पृथ्वी एकार्णव के जल में डूब गई है और इसमें पानी के भीतर ही स्थित है, उसको निकालने की इच्छा से कुछ देर तक विचार किया। फिर वे यज्ञ में बराह का रूप धारण कर जल के भीतर प्रविष्ट हुए। भगवान को पाताल लोक में आया देख पृथ्वी देव भक्ति से विनम्र हो गई और उनकी स्तुति करने लगी। पृथ्वी बोली कि भगवान, आप सर्वभूत स्वरूप परमात्मा हैं, आपको बारंबार नमस्कार है। आप इस पाताल लोक से मेरा उद्धार कीजिए। पूर्व काल में मैं आपसे ही उत्पन्न हुई थी। परमात्मन, आपको नमस्कार है। आप सबके अंतर्यामी है, आपको प्रणाम है। प्रधान कारण और व्यक्त आपके ही स्वरूप हैं, काल भी आप ही हैं। आपको नमस्कार है प्रभु। जगत की सृष्टि आदि के समय आप ही ब्रह्मा, विष्णु और रूप रुद्र रूप धारण करके संपूर्ण भूतों की उत्पत्ति, पालन और संहार करते हैं। यद्यपि आप इन सबसे परे हैं, मुमुक्षु पुरुष आपकी आराधना करके मुक्त हो परब्रह्म परमात्मा को प्राप्त हो गए हैं। भला आप वसुदेव की आराधना किए बिना कौन मोक्ष पा सकता है? जो मन से ग्रहण करने योग्य, नेत्र आदि इंद्रियों के द्वारा अनुभव करने योग्य तथा बुद्धि के द्वारा विचारणीय है, वह सब आप ही का स्वरूप है। नाथ, आप ही मेरा उपादान हैं, आप ही आधार हैं, आपने ही मेरी सृष्टि की है तथा मैं आपकी ही शरण में हूँ, इसलिए इस जगत के लोग मुझे माधवी कहते हैं। पृथ्वी ने जब इस प्रकार स्तुति की तब उन परम कांतिमान भगवान धर धरनी धर ने स्वर्ग में गर्जना की। सामवेद ही उनकी रस उस ध्वनि के रूप में प्रकट हुआ। उनके नेत्र खिले हुए कमल के समान शोभा पा रहे थे तथा शरीर कमल के पत्ते के समान श्याम रंग का था। उन महाबराह रूपधारी भगवान ने पृथ्वी को अपनी दाढ़ों पर उठा लिया और रसातल से वे ऊपर की ओर उठे। उसमें उनके मुख से निकली हुई सांस के आघात से उछले हुए उस प्रलयकाली जल में जनलोक में रहने वाले सननंदन आदि मुनियों को भिगोकर निष्पाप कर दिया। भगवान महाबराह का उदर जल से भीगा हुआ था। जिस समय वे अपने वेदमय शरीर को कांपते हुए पृथ्वी को लेकर उठने लगे, उस समय आकाश में स्थित महर्षिगण उनकी स्तुति करने लगे। ऋषियों ने कहा, जनेश्वरों के भी परमेश्वर केशव आप सबके प्रभु हैं। गदा, शंख, पद्म, खड्ग, चक्र धारण करने वाले हैं। सृष्टि पालन और संहार के कारण तथा ईश्वर भी आप ही हैं, जिसे परम पद कहते हैं, वह भी आपसे भिन्न नहीं है। प्रभु, आपका प्रभाव अतुलनीय है। पृथ्वी और आकाश के बीच जितना अंतर है वह सब आपके ही शरीर से व्याप्त है। इतना ही नहीं, यह संपूर्ण जगत भी आपसे व्याप्त है। भगवान, आप इस विश्व का हित साधन कीजिए। जगदीश्वर, एकमात्र आप ही परमात्मा हैं, आपके सिवा कोई दूसरा नहीं है। आपकी ही महिमा है जिससे यह चराचर जगत व्याप्त हो रहा है। यह सारा जगत ज्ञान स्वरूप है, तो भी अज्ञानी मनुष्य इसे पदार्थ रूप देखते हैं, इसीलिए उन्हें संसार समुद्र में भटकना पड़ता है। परंतु परमेश्वर, जो लोग विज्ञान वेत्ता हैं, जिनका अंतःकरण शुद्ध है, वे समस्त संसार को ज्ञान मय ही देखते हैं, आपका स्वरूप भी समझते हैं। सर्वभूत स्वरूप परमात्मन, आप प्रसन्न होइए, आपका स्वरूप अप्रमेय है। प्रभु भगवान, आप सबके उद्भव के लिए इस पृथ्वी का उद्धार एवं संपूर्ण जगत का कल्याण कीजिए। राजन, सनक आदि मुनि जब इस प्रकार स्तुति कर रहे थे, उस समय पृथ्वी को धारण करने वाले परमात्मा महाबराह शीघ्र ही इस वसुंधरा को ऊपर उठा लाए और उसे महासागर के जल पर स्थापित किया। उस जल राशि के ऊपर यह पृथ्वी एक बहुत बड़ी नौका की भांति स्थित हुई। तत्पश्चात भगवान ने पृथ्वी के कई विभाग करके सात द्वीपों का निर्माण किया तथा भूलोक, भूलोक, स्वर्गलोक, महलोक, इन चारों लोकों की पूर्ववत कल्पना की। तदनंतर ब्रह्मा जी ने भगवान से कहा कि प्रभु, मैं इस समय जिन प्रधान प्रधान असुरों को वरदान दिया है, उनको देवताओं की भलाई के लिए आप मार डालें। मैं जो सृष्टि रखूंगा उसका पालन करना आप। उनके ऐसा कहने पर भगवान विष्णु तथास्तु कहकर चले गए और ब्रह्मा जी देवता आदि प्राणियों की सृष्टि प्रारंभ की। महत्व की उत्पत्ति को ही ब्रह्मा की प्रथम दृष्टि समझना चाहिए।
तन्मात्राओं का आविर्भाव दूसरी सृष्टि, उसे भूत सर्ग भी कहते हैं। वैकारिक अर्थात सात्विक अहंकार से जो इंद्रियों की उत्पत्ति हुई है वह तीसरी दृष्टि है, उसी का दूसरा नाम ऐन्द्रिय सर्ग है। इस प्रकार यह प्राकृत सर्ग है जो अबुद्धि पूर्वक उत्पन्न हुआ है। चौथी दृष्टि का नाम है मुख्य सर्ग। पर्वत और वृक्ष आदि स्थावर वस्तुओं को मुख्य कहते हैं। तिर्यक कहकर जिसका वर्णन किया गया है वह पांचवी दृष्टि के अंतर्गत आता है और उन्हें तिर्यक योनि भी कहते हैं। तत्पश्चात ऊर्ध्व रेता देवताओं का सर्ग है, वही छठी दृष्टि है और उसी को देवसर्ग भी कहते हैं। तदंतर सातवीं दृष्टि अर्वासोक्ताओं की है और वही मानव सर्ग कहलाता है। आठवां अनुग्रह सर्ग है, वह सात्विक भी है और तामस भी। इन आठ सर्गों में से अंतिम पांच वैकृत सर्ग माने गए हैं तथा आरंभ तीन सर्ग प्राकृत बताए गए हैं। नौवीं कौमार सर्ग है, यह प्राकृत भी है और वैकृत भी। इस प्रकार जगत की रचना में प्रवृत्त हुए जगदीश्वर प्रजापति ये प्राकृत और वैकृत नामक नौ सर्ग तुम्हें बतलाए गए, जो जगत मूल के कारण है। अब तुम इस इससे क्या सुनना चाहते हो? तब भीष्म जी ने कहा, गुरुदेव, आपने देवताओं आदि की सृष्टि थोड़े ही बताई है। मुनिश्रेष्ठ, अब मैं उसे आपके मुख से विस्तार पूर्वक सुनना चाहता हूँ। पुलस्त जी ने कहा, राजन, संपूर्ण प्रजा अपने पूर्वकृत शुभाशुभ कर्म से प्रभावित रहती है। अतः प्रलय काल में सबका संहार हो जाने पर भी वह उन कर्म के संस्कार से मुक्त नहीं हो पाता। जब ब्रह्मा जी सृष्टि कार्य में प्रवृत्त हुए उस समय उनसे देवताओं से लेकर स्थावर पर्यंत चार प्रकार की प्रजा उत्पन्न हुई। वे चारों ब्रह्मा जी के मानसिक संकल्प से प्रकट होने के कारण मानसी प्रजा कहलाई। इसके बाद प्रजापति ने देवता, असुर, पितर, मनुष्य इन चार प्रकार के प्राणियों की तथा जल की भी सृष्टि करने की इच्छा से अपने शरीर का उपयोग किया। उस समय सृष्टि की इच्छा वाले मुक्तात्मा प्रजापति की जंघा से पहले दुरात्मा असुरों की उत्पत्ति हुई और उनकी सृष्टि के पश्चात भगवान ब्रह्मा ने अपनी आयु से इच्छा अनुसार पक्षियों को उत्पन्न किया। फिर अपनी भुजाओं से भेड़ों, मुख से बकरों की रचना की। इसी प्रकार अपने पेट से गाय, भैंसों को तथा पैरों से घोड़े को, हाथी, गधे, नील गाय, हरिण, ऊँट, खच्चर तथा दूसरे पशुओं की सृष्टि की। ब्रह्मा जी की रोमावलियों से फल, मूल और भांति भांति के अन्न का प्रादुर्भाव हुआ। गायत्री छंद, ऋत्विक, ऋग्वेद, त्रिवित्रोत्तम रथवंतर तथा अग्निष्टोत्तम यज्ञ को प्रजापति ने अपने पूर्ववर्ती मुख से प्रकट किया। यजुर्वेद त्रिपुष्ट छंद पंचदशोत्तम बृहस्तासम उक्त की दक्षिण वाले मुख से रचना की। सामवेद जगती छंद सप्तदशोत्तरम वैरूप तथा अतिरात्र भाग की सृष्टि पश्चिम मुख से की तथा एक विंशोत्तम अथर्ववेद आप्तोर्याम अनुष्टुप छंद और वैराज को उत्तरमुखी मुख से उत्पन्न किया। छोटे बड़े जितने भी प्राणी हैं सब प्रजापति के विभिन्न अंगों से उत्पन्न हुए। कल्प के आदि में प्रजा की प्रजापति ब्रह्मा ने देवताओं, असुर, पितरों और मनुष्य की सृष्टि करके फिर यक्ष, पिशाच, गंधर्व, अप्सरा, सिद्ध, किन्नर, राक्षस, सिंह, पक्षी, मृग और सबको उत्पन्न किया। नित्य और अनित्य जितना भी यह चराचर जगत है सबको आदि कर्ता भगवान ब्रह्मा ने उत्पन्न किया। उन उत्पन्न हुए प्राणियों में से जिन्होंने पूर्व कल्प में जैसे कर्म किए थे वे पुनः बारंबार जन्म लेकर वैसे ही कर्मों को प्रवृत्त होते हैं। इस प्रकार भगवान विधाता ने ही इंद्रियों के विषयों, भूतों और शरीरों में विभिन्नता एवं पृथक पृथक व्यवहार उत्पन्न किया। उन्होंने कल्प के आरंभ में वेद के अनुसार देवता आदि प्राणियों के नाम, रूप, कर्तव्य का विस्तार किया। ऋषियों तथा अनन्य प्राणियों के भी वेदानुकूल नाम और उनके यथा योग्य कर्मों को भी ब्रह्मा जी ने निश्चय किया। जिस प्रकार भिन्न भिन्न ऋतुओं के बारंबार आने पर उनके विभिन्न प्रकार के चिन्ह पहले के समान ही प्रकट होते हैं, उसी प्रकार सृष्टि के आरंभ में सारे पदार्थ पूर्व कल्प के अनुसार ही दृष्टिगोचर होते हैं। सृष्टि के लिए इच्छुक तथा सृष्टि की शक्ति से युक्त ब्रह्मा जी कल्प के आदि में बारंबार ऐसी ही सृष्टि किया करते हैं। पद्म पुराण खंड एक अध्याय तीन समाप्त हुआ। कल हम आपसे अगले अध्याय के साथ मिलेंगे। हर हर महादेव। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।